हेलो फ्रेंड्स, मैं महादेव तिवारी स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel creativedev पे। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक्सेल के किसी भी सेल में आप किस तरह से प्रेजेंट डेट और करंट टाइम को सेट कर सकते हो। फ्रेंड्स, मैं बता दूं कि यदि आप जिस तरह से मैं बताऊंगा उस तरह से अगर डेट और टाइम को किसी भी एक्सेल के सेल में लिखते हो तो वो चेंज होता रहेगा, मतलब कि हर दिन वह डेट जो है वो खुद ब खुद चेंज हो जाएगा, आपको डेली चेंज नहीं करना पड़ेगा उसको, और वो टाइम भी है वो भी चेंज होते रहेगा, मतलब कि जो टाइम है वो एज ए क्लॉक आपके लिए काम करेगा। तो आइए देखते हैं कि किस तरह से आप डेट और टाइम लगा सकते हो shortcut Key के माध्यम से। ठीक है, तो आप देख रहे हो यहाँ पर डेट लिखा हुआ है, तो डेट लिखने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, कंट्रोल और सेमी कॉलम को प्रेस करना है। तो कंट्रोल और सेमी कॉलम, तो मैं दिखा दूं यहाँ कीबोर्ड पर इसे कंट्रोल कहते हैं, जिसे सी टी आर लिखा हो, और इसको सेमी कॉलम बोला जाता है। फ्रेंड्स, बहुत लोगों को इस बात की नॉलेज नहीं होती है, वो कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ आप कीबोर्ड पर देख रहे हो, ये एल जो है, एल के राइट हैंड साइड में यहाँ पर सेमी कॉलम है, तो आप कंट्रोल और सेमी कॉलम प्रेस करके डेट लगा सकते हो। अब टाइम लगाने के लिए आपको क्या करना है, कंट्रोल शिफ्ट और सेमी कॉलम, आपको क्या करना है, कंट्रोल शिफ्ट और सेमी कॉलम, इसे प्रेस करके आप टाइम लगा सकते हो। ये एग्जैक्ट आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में जो भी डेट और टाइम आ रहा होगा ये एग्जैक्टली उसे ही उठाएगा। अब देखते हैं कि डेट और टाइम एक ही सेल में किस तरह से लगा सकते हो। तो डेट लगाने के लिए आपको कंट्रोल और सेमी कॉलम प्रेस करना है, फिर आपको स्पेस बार दबाना है, कंट्रोल सेमी कॉलम स्पेस बार, उसके बाद आपको कंट्रोल शिफ्ट और सेमी कॉलम ये प्रेस करना है। तो कंट्रोल शिफ्ट और सेमी कॉलम, और इस तरह से आप देख सकते हो कि डेट और टाइम दोनों ही एक सेल में आ गया और ये चेंज होता रहेगा। तो I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.